R T E दो हज़ार नौ अर्थात शिक्षा का अधिकार अधिनियम, या फिर हम ये कहें राइट टू एजुकेशन। सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि ये है क्या, इसके तहत क्या फ़ायदा हुआ, इसके लागू होने के बाद भारत में क्या बदलाव आया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो अधिनियम है ये कब, तो भारत सरकार ने दो हज़ार दो में संविधान में एक संशोधन किया, क्योंकि जब हम कोई भी नई चीज़ पूरे भारत में या किसी भी पूरे देश में अगर हम लागू करना चाहते हैं तो उसको हम हमें पहले संविधान में ऐड करना होगा। तो यहाँ पे छियासीवां संविधान संशोधन हुआ, एक बिल पारित किया गया। कब पारित किया गया? तो दो हज़ार दो में। इसमें यह कहा गया कि छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को, बालक बालिकाओं को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी। इसके लिए कानून बनाया गया। बात करें अगर हम आर टी ई की, तो इसमें आपसे प्रश्न कभी पूछ सकता है कि इसमें कुल धाराएं कितनी हैं। तो कुल धाराओं की संख्या अड़तीस, कुल अध्याय इसमें है सात, अनुसूची इसमें है एक। तो इतनी जानकारी आपको मिली। अगर आपने अभी तक कॉपी पेन नहीं उठाया तो उठा लीजिएगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप नोट करते चलिएगा। हेडिंग डालिएगा आर टी ई दो हज़ार नौ, नीचे लिखिएगा अध्याय, धाराएं, अनुसूची, संविधान संशोधन कब हुआ छियासी, कब हुआ तो दो हज़ार दो में। उसके तहत क्या फायदा हुआ, छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की बात कही गई और इसके अंतर्गत अनुच्छेद इक्कीस ए या इक्कीस का जोड़ा गया, जिसमें छह से चौदह वर्ष तक के बालकों को शिक्षा प्राप्त करने के अधिकार को क्या कहा गया कि ये मौलिक अधिकार है। तो प्रश्न आपसे पूछा जाता है किस अनुच्छेद के तहत शिक्षा जो है मौलिक अधिकार है, तो अनुच्छेद इक्कीस का लिखा हो या फिर अनुच्छेद इक्कीस ए लिखा हो या आर्टिकल इक्कीस ए लिखा हो, ध्यान रखिएगा। एक प्रश्न आपसे और पूछा जाता है कि किस संविधान संशोधन के तहत माता पिता का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने बच्चों को छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य रूप से विद्यालय भेजें, तो छियासवें संविधान संशोधन में ही आर्टिकल इक्यावन का जोड़ा गया, इक्यावन ए लिखा हो तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। इसके तहत ये कहा गया कि माता पिता का ये कर्तव्य होगा, ये उत्तरदायित्व होगा कि वे अपने छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को विद्यालय भेजें। अब यहाँ पे कुछ फैक्ट वाली चीजें हैं, जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू करने वाला भारत जो है विश्व का एक सौ पैंतीसवां देश बना। इसका मतलब है इससे पहले एक सौ चौंतीस ऐसे देश थे जहां पे आर टी ई पहले ही लागू हो चुका था। जब ये लागू हुआ तब ये एक अप्रैल दो हज़ार दस, ये शिक्षक भर्ती में कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि आर टी ई कब लागू हुआ, तो कई बार दो हज़ार नौ लोग लगा देते हैं क्योंकि वहां पे लिख करके आता है आर टी ई दो हज़ार नौ, जिसने पढ़ा नहीं वो दो हज़ार नौ लगा देता है। तो जब ये लागू हुआ था तब ये जम्मू कश्मीर में लागू नहीं हुआ था, बट तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद आप देख ही रहे हैं यहाँ पे सब कुछ समान हो गया है। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ राज्यसभा द्वारा बीस जुलाई दो हज़ार नौ को, लोकसभा द्वारा चार अगस्त चार अगस्त दो हज़ार नौ को पारित किया गया। डेट इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है, बट कभी कभार हो सकता है डिटेल से आपसे पूछ ले। तो राज्यसभा में कब? बीस जुलाई, लोकसभा में कब? चार अगस्त दो हज़ार नौ को ये पारित किया गया। इस बिल के पारित हो जाने के बाद केंद्र सरकार और राज्य सरकार का यह संवैधानिक दायित्व बन गया कि वह छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करावें। केंद्र सरकार इस अधिनियम के क्रियान्वयन हेतु संपूर्ण रूप से उत्तरदायी होगा। राज्य सरकारों का यह दायित्व है कि वे इस अधिनियम की धाराओं का कठोरता से पालन करें। जो हमने आपको धाराओं की संख्या बताई है इसमें कई चीजें हैं, वहां से प्रश्न आपकी परीक्षा में नहीं आता है, इसलिए उन धाराओं पर आपको डिटेल पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। किसी भी बच्चे से कोई शुल्क अथवा राशि नहीं ली जाएगी। विद्यालय में बच्चों को प्रवेश आयु के अनुरूप दिया जाए, जिस हिसाब से बच्चे की आयु है उस हिसाब से उसका उस कक्षा में एडमिशन किया जाए। किसी भी बच्चे को कक्षा आठ तक फेल नहीं कर सकते, ये नियम किसके अंतर्गत कहा गया? तो ये शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अंतर्गत ये बात कही गई। ध्यान रखिएगा ये अधिनियम जो है कक्षा एक से आठ तक लागू है, तो आपको ध्यान रखना है। कक्षा की अगर बात करें तो एक से आठ तक, उम्र की बात करें तो छह से चौदह, अर्थात इसको हम प्रारंभिक शिक्षा कहते हैं, कक्षा एक से आठ तक की शिक्षा को। चौदह वर्ष के बाद विद्यालय छोड़ने वाले, अधिनियम लागू होने तक चौदह वर्ष की आयु प्राप्त करने वाले बच्चों के लिए अलग से प्रशिक्षण की भी व्यवस्था की जाए। मतलब चौदह वर्ष के बाद जब बच्चा विद्यालय छोड़े उसके लिए भी कुछ ट्रेनिंग, जैसे आपने देखा होगा कौशल विकास केंद्र है, I T I है, बहुत सारे ऐसे डिप्लोमा है, ऐसे प्रशिक्षण की भी व्यवस्था की जाए। प्रशिक्षण व्यवस्था का समस्त दायित्व किसका होगा? तो विद्यालय का ही होगा। यदि कोई विद्यालय इस अधिनियम का उल्लंघन करता है तो उसको दंड दिया जाएगा। पहली बार उल्लंघन करने पर पच्चीस हजार रुपए, दूसरी बार पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। एडमिशन के लिए उनके माता पिता का किसी भी प्रकार का कोई इंटरव्यू या टेस्ट नहीं लिया जाएगा, ये नियम कहा गया है। निजी विद्यालय S C, S T, O B C एवं गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले बच्चों के लिए कितनी सीटें आरक्षित होंगी? पच्चीस प्रतिशत सीटें आरक्षित रखी जाएंगी, उन पर सिर्फ उन्हीं का एडमिशन होगा। किसी भी बालक बालिका से आयु का प्रमाण पत्र ना लिया जाए, कि ऐसा नहीं कि बच्चा को एडमिशन कराने गया है, आप उससे मांग रहे हैं कि आप छह वर्ष के हैं या नहीं है, मतलब ऐसा कोई प्रमाण पत्र ना मांगा जाए, ये कहा गया है R T E दो हज़ार नौ में। शारीरिक एवं मानसिक रूप से दंड पर प्रतिबंध की भी बात इसमें कही गई। इस अधिनियम के तहत कक्षा एक से आठ तक की किसी भी प्रकार की बोर्ड परीक्षा ना ली जाए। पहले कक्षा पांच और कक्षा आठ की परीक्षा बोर्ड होती थी ना, इसको खत्म कर दिया गया। किसके तहत? R T E दो हज़ार नौ के तहत। प्रत्येक बच्चे का विद्यालय द्वारा रिकॉर्ड रखना अनिवार्य होगा। इस अधिनियम के तहत अध्यापकों को गैर शिक्षण कार्यों में नहीं लगाया जाएगा। प्रत्येक विद्यालय हेतु न्यूनतम कार्य दिवस और शैक्षणिक घंटे भी निर्धारित किए गए हैं, उसकी बात हम करेंगे। अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको अगली क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। विद्यालय की गतिविधियों के संचालन के लिए विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन किया जाए।
तो ये ध्यान रखिएगा, विद्यालय प्रबंधन समिति, इसकी हम डिटेल से चर्चा करेंगे अगली स्लाइड में, जिसको हम कहते हैं S M C, school management committee. इसका अध्यक्ष कौन होगा? कोई ग्रामीण ही होगा जिसकी संतान इस विद्यालय में अध्ययनरत हो। वैसे वर्तमान समय में ऐसा प्रधान ही को बनाया जाता है एस एम सी का अध्यक्ष, फॉर्मेलिटी के तौर पे। एस एम सी में तीन बटे चार सदस्य अभिभावक होंगे, जिसमें महिलाओं का कितना है, पचास प्रतिशत महिलाएं होंगी, ऐसा कहा गया है। एस एम सी के न्यूनतम सदस्यों की संख्या कितनी होगी? तो पंद्रह होगी। एस एम सी का कार्य विद्यालय का निरीक्षण करना, विद्यालय विकास की योजना बनाना तथा उसका अनुमोदन करना, सरकार एवं अन्य स्रोतों से प्राप्त होने वाली राशि का सदुपयोग करना, ये एस एम सी का उत्तरदायित्व होगा। प्राथमिक विद्यालय में नियुक्त शिक्षकों को राज्य एवं केंद्र सरकार द्वारा आयोजित टेट यानी पात्रता परीक्षा करना पास करना अनिवार्य होगा। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जाएगा। एक किलोमीटर के दायरे में प्राथमिक विद्यालय तथा तीन किलोमीटर के दायरे में उच्च प्राथमिक तथा माध्यमिक विद्यालय विद्यालय स्थापित किए जाएंगे। अगर ऐसा कहीं भी नहीं है तो उसके लिए समय दिया गया है कि दो साल के भीतर विद्यालय आवश्यक रूप से स्थापित किया जाए। विद्यालय में शिक्षकों की संख्या भी निर्धारित की गई है। क्या निर्धारित की गई है, आइए बताते हैं आपको। अगली स्लाइड में देखेंगे। यहाँ पे देखिए, साठ बच्चे रहेंगे तो साठ बच्चों पर दो शिक्षक, फिर इकसठ से अगर नब्बे हुए बच्चे इसके बीच में तो तीन शिक्षक रहेंगे, और इक्यानवे से एक सौ बीस के लिए चार शिक्षक, एक सौ इक्कीस से संख्या अगर आगे बढ़ती तो पांच शिक्षक, और दो सौ से अधिक अगर बालक हो रहे हैं किसी स्कूल में तो चालीस बच्चों पर एक टीचर रहेगा। एक सौ पचास से अधिक होने पर एक प्रधानाध्यापक और पांच शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। ये सिर्फ लिखित रूप में है, हर विद्यालय में ऐसी सुविधा नहीं है। उच्च प्राथमिक विद्यालयों की बात करें तो शिक्षक छात्र का अनुपात यहाँ पे एक अनुपात पैंतीस है, मतलब पैंतीस बच्चों पर एक अध्यापक। प्रत्येक कक्षा के लिए एक शिक्षक होना आवश्यक है। गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन मतलब जो सब्जेक्ट के टीचर हैं वो अलग से नियुक्त किए जाएंगे, जो एक अनुपात पैंतीस में शामिल होंगे। अब अगर हम कार्य दिवस की बात करें, शिक्षण घंटों की बात करें तो कक्षा एक से पाँच दो सौ कार्य दिवस निर्धारित किए गए एक टीचर के लिए। छः से आठ ज़्यादा हो जाएगा तो यहाँ पे बीस बढ़ा लीजिएगा, दो सौ बीस। कक्षा एक से पाँच कितने घंटे, तो आठ सौ घंटे। कक्षा छः से आठ ज़्यादा हो जाएगा तो दो सौ घंटे बढ़ा लीजिएगा। यहाँ पे बीस बढ़ाना है और यहाँ पे दो सौ बढ़ाना है। ये याद करने के लिए एक छोटा सा टिप्स कह सकते हैं। शिक्षक के लिए प्रति सप्ताह कितने घंटे, तो एक सप्ताह पैंतालीस घंटे शिक्षक तैयारी के साथ निर्धारित करने की बात इसमें कही गई। शिक्षकों का कर्तव्य क्या है कि वे नियमित रूप से उपस्थित हों विद्यालय में, सिलेबस को पूरा कराएं, कमजोर बच्चे उनके लिए एक्स्ट्रा क्लास लगवाएं। ठीक है, अध्यापक जो है पेरेंट्स मीटिंग में शामिल रहें। किसी भी शिक्षक को प्रतिनियुक्त पर नहीं लगाया जाएगा कि किसी की जगह पे कोई और पढ़ा रहा है। शिक्षक द्वारा अपने कर्तव्य में कोताही बरतने पर विभागीय कार्रवाई, तो बी एस ए वगैरह जांच करते हैं, कुछ मिलता है तो कार्रवाई की जाती है। विद्यालय में कक्षा एक से आठ तक न्यूनतम नौ कमरे जरूरी हैं। अगर कोई स्कूल कक्षा एक से आठ तक है तो नौ कमरे होना चाहिए। विद्यालय में बालक बालिकाओं के लिए अलग से शौचालय की व्यवस्था की जाए। विद्यालय में पर्याप्त पेयजल एवं मध्याह्न भोजन के लिए सुरक्षित रसोई घर का निर्माण किया जाए। जिस बालक द्वारा प्राथमिक शिक्षा पूर्ण कर ली गई है उसे प्राथमिक शिक्षा पूर्ण करने का प्रमाण पत्र दिया जाए, सर्टिफिकेट दिया जाए, जिसमें कोई टीका टिप्पणी ना की जाए कि किसी भी प्रकार का कोई दुश्मनी है, आप उसमें सर्टिफिकेट में कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चंस को हम करा रहे हैं। तो पहला प्रश्न आप सबके सामने चेक करिएगा कि तीस प्रश्न हैं आपके। थ्योरी पढ़ने के बाद आप तीस प्रश्नों में कितने प्रश्नों का आंसर ठीक से कर पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक, शिक्षा अधिकार अधिनियम देश भर में कब लागू किया गया? ये प्रश्न थोड़ा सा आसान है, बट अगर यहाँ पे हम लिख देते ये हटा करके कि आर टी ई दो हज़ार नौ कब लागू किया गया, तो बहुत सारे बच्चे दो हज़ार नौ लगा देते हैं। ये गलती आपको नहीं करनी है। तो यहाँ पे पहले प्रश्न का आंसर जाएगा एक अप्रैल दो हज़ार दस से देश भर में शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू हो गया। प्रश्न पूछ रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा मंजूरी कब दी गई। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने, अगस्त दो हज़ार नौ में राष्ट्रपति के द्वारा इस अधिनियम को मंजूरी मिल गई थी। एक अप्रैल दो हज़ार दस से लागू किए जाने की घोषणा राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल द्वारा किस दिन की गई? मतलब कोई चीज होती ना कि इतनी तारीख से ये चीज लागू हो जाएगी, कहते हैं कि एक तारीख से नियम बदल जाएंगे, ये घोषणा कब की गई? और उस समय जब यह अधिनियम लागू हुआ था तब भारत के राष्ट्रपति पद पर कौन आसीन था? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति, इनके द्वारा घोषणा कब की गई? प्रश्न संख्या तीन, तो बाईस फरवरी दो हज़ार दस को। क्वेश्चन नंबर चार, अनिवार्य शिक्षा से क्या तात्पर्य है? प्रश्न संख्या चार आपके सामने, आंसर होगा यहाँ पे प्रश्न संख्या चार के लिए जल्दी से बताइएगा, अनिवार्य शिक्षा का मतलब क्या है? तो यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन सही हो रहे हैं। संबंधित सरकार छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करेगी और छह से चौदह वर्ष के बालकों का विद्यालय में प्रवेश, उपस्थिति और अनिवार्य शिक्षा सुनिश्चित करना। आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा से क्या तात्पर्य है? यहाँ पे कई सारे लोग प्रश्न गड़बड़ कर देते हैं, प्रारंभिक को प्राथमिक पढ़ लेते हैं और प्राथमिक स्तर में लगा देते हैं एक से पाँच, गलत हो जाएगा आपका आंसर। थ्योरी में हमने आपको पढ़ाया है कि यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा का मतलब क्या हो जाएगा, कक्षा एक से कक्षा आठ तक के बच्चों की शिक्षा। कक्षा एक से पाँच तक के विद्यालयों के बच्चों के लिए कितनी दूरी की सीमा में एक विद्यालय स्थापित किया जाएगा? एक से पाँच की बात कही जा रही है, प्रत्येक एक किलोमीटर में एक विद्यालय होगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस राज्य पर लागू नहीं हुआ था?
तो यहां पे आंसर जाएगा जम्मू कश्मीर के साथ। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार विद्यालय प्रबंधन समिति में कितने प्रतिशत महिलाएं होंगी? पचास प्रतिशत महिलाओं की बात कही गई है, आपने अभी थ्योरी में पढ़ा। संविधान की कौन सी धारा के अंतर्गत चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया? धारा पूछ रहा है यहाँ पे, तो धारा पैंतालीस के अंतर्गत। भारतीय संविधान की किस धारा में शिक्षा को मनो शिक्षा को मौलिक अधिकार बताया गया है? तो शिक्षा को मौलिक अधिकार बताया गया है इक्कीस ए में या इक्कीस का लिखा होगा, तो यहाँ पे आंसर जाएगा क्वेश्चन नंबर दस के लिए ऑप्शन नंबर सी। शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? आजीविका कमाना, बच्चे का सर्वांगीण विकास, पढ़ना लिखना सीखना सिखाना, बौद्धिक विकास। तो सर्वांगीण विकास में सब कुछ आ जाएगा, इसलिए इस प्रश्न का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखें, कक्षा छह से आठ तक शिक्षक छात्र होने चाहिए, अनुपात पूछ रहा है। सिक्स टू एट में पैंतीस बच्चों पर एक अध्यापक, बारह का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कक्षा एक से पांच तक के लिए दो सौ बालकों के ऊपर छात्र शिक्षक का अनुपात क्या होगा? दो सौ बालकों के ऊपर। क्वेश्चन नंबर तेरह, तो अगर दो सौ से ज़्यादा बच्चे हैं एक स्कूल में तो चालीस टीचरों पर सॉरी चालीस बच्चों पर एक टीचर रहेगा, अर्थात चालीस अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर तेरह आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ में एक अध्यापक के लिए कितने न्यूनतम कार्य घंटे प्रतिशतता निर्धारित किए गए हैं? क्वेश्चन नंबर चौदह, पैंतालीस घंटे, पैंतालीस आवर्स। आर्थिक रूप से कमजोर समुदाय के बच्चों हेतु निजी स्कूलों में कितने आरक्षण का प्रावधान है? कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है? पच्चीस प्रतिशत। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार कक्षा छह से आठ तक शैक्षणिक वर्ष में निर्धारित कार्य दिवसों की संख्या कितनी होगी? दो सौ बीस कार्य दिवस होंगे कक्षा छह से आठ तक के लिए। हमने बताया था बीस बढ़ा देना नॉर्मल हो यानी प्राथमिक स्तर हो तो एक से पाँच तक कितने दो सौ, अब बढ़ जाए तो बीस बढ़ा देना, ध्यान है आपको। क्वेश्चन नंबर सत्रह, संविधान के किस संशोधन द्वारा पूर्व में भी बालकों को अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा प्रदान किया जाना आवश्यक किया गया था? प्रश्न संख्या सत्रह आपके सामने।
किस संशोधन में ऐसा हुआ था? क्वेश्चन नंबर सत्रह आंसर होगा छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में ही ये कहा गया कि छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जाए। अनिवार्य शिक्षा के मार्ग में बाधा क्या है? अपव्यय की समस्या, जन चेतना की कमी, शिक्षा महत्व की अज्ञानता या फिर उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अपव्यय की समस्या मतलब फालतू का पैसा इधर उधर खर्च होना, जन चेतना की कमी मतलब लोग जागरूक नहीं है और लोग शिक्षा के महत्व को जानते नहीं, अज्ञान है इसकी शिक्षा का आगे क्या रोल होता है। तो डी ऑप्शन होगा। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ को लागू करना क्यों आवश्यक था? प्रश्न संख्या उन्नीस आपके सामने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, बालकों को दिए गए मूल अधिकार के अनुसार गुणवत्ता शिक्षा के संचय, मतलब बच्चों को जो शिक्षा मिले गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले, इसके लिए चीज लागू की गई। आंसर होगा पहला ऑप्शन। बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के प्रावधान का अधिनियम कौन सा है? Free education act, the right of children to free and compulsory education, right to education या फिर free education right for compulsory. Answer होगा आर टी ई यानी right to education. R T का फुल फॉर्म ही होता है राइट टू एजुकेशन। कक्षा एक से पाँच तक एक किलोमीटर तथा कक्षा छः से आठ तक तीन किलोमीटर के दायरे में विद्यालय को किस रूप में कानून में परिभाषित किया गया है? नेबरहुड, प्राथमिक विद्यालय सॉरी प्राथमिक स्कूल, उच्च प्राथमिक स्कूल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जब एक किलोमीटर के अंतर्गत होंगे तो उनको हम क्या कहेंगे? नेबर मतलब पड़ोसी, पड़ोस में स्कूल, नेबरहुड, यहाँ पे आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। शिक्षा अधिकार अधिनियम में शिक्षक के कर्तव्य क्या हैं? क्वेश्चन नंबर बाईस, तो उपस्थिति भी समय से हो, पाठ्यक्रम को भी पूरा कराएं और पेरेंट्स मीटिंग में भी प्रगति, छात्रों को मतलब छात्रों की प्रगति का स्तर क्या है, फीडबैक गार्जियंस को उपलब्ध कराएं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार विद्यार्थियों के लिए क्या सुविधा निर्धारित है? सर्वांगीण विकास, बिना भेदभाव के सभी विद्यार्थियों का सम्मान मिले, आवश्यकता अनुसार योजना का ढंग से शिक्षण कराया जाए। आंसर बिल्कुल ठीक है, उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न देखिएगा क्वेश्चन नंबर चौबीस, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम में विद्यालयों को क्या निर्देश दिया गया है? दंड देना नहीं, प्रवेश शुल्क ना लेना, परीक्षा देना तो गलत बात हो गई, तो यहां पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ की निम्न में से विशेषता नहीं है। छह से चौदह वर्ष तक क्या है निःशुल्क शिक्षा, ठीक है। शारीरिक दंड बिल्कुल सही है। निषेध मतलब, निषेध का मतलब क्या है? जिसको हम परमिशन ना दें। प्रवेश निषेध मतलब अंदर आना मना है, तो यहाँ पे ये बात सही है, ये बात सही है। प्राइवेट ट्यूशन की भी बात इसमें कही गई कि प्राइवेट ट्यूशन ना हो ज़्यादा बढ़िया है, बट यहाँ पे कहा जा रहा है निजी विद्यालयों को प्रोत्साहन, तो ये आंसर इसका सही होगा क्योंकि क्वेश्चन निगेटिव था। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे पूछ रहा है विशेषता नहीं है।
निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अंतर्गत केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य कोष का साझेदारी अनुपात क्या है, मतलब कितना पैसा केंद्र सरकार खर्च करेगी, कितना राज्य सरकार। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, आंसर होगा पचपन पैंतालीस, केंद्र सरकार पचपन प्रतिशत और पैंतालीस प्रतिशत राज्य सरकार। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, विद्यालय प्रबंधन समिति का पुनर्गठन कितने वर्ष पश्चात होता है? सत्ताईसवां प्रश्न आपके सामने, प्रत्येक दो वर्ष के पश्चात होता है। आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए, प्राथमिक विद्यालय में साठ से नब्बे छात्रों पर अध्यापक की संख्या कितनी होगी? साठ तक तो एक आपको बताया था, अब यहाँ पे साठ से ज्यादा हो रहे हैं तो कितने अध्यापक होंगे प्राथमिक विद्यालय में साठ से नब्बे? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तो साठ से नब्बे जब होंगे तो तीन अध्यापकों की संख्या होगी प्राथमिक विद्यालय में। देख सकते हैं आप यहाँ पे साठ बच्चे पर दो शिक्षक और इकसठ से नब्बे पर तीन शिक्षक और इक्यानवे से एक सौ बीस होंगे तब चार शिक्षक, ये प्राथमिक। प्रश्न संख्या उनतीस आपके सामने, विद्यालय प्रबंधन विद्यालय प्रबंध समिति की कार्य समिति की बैठकों की गणपूर्ति उसके कुल सदस्यों के कितना होगा? एक बटा दस, एक बटा दो, तीन बटे चार, एक बटे तीन। क्वेश्चन नंबर उनतीस, तो यहाँ पे आंसर जाएगा एक बटा तीन। शिक्षा के अधिकार की प्रकृति क्या है? संवैधानिक, संविधानेतर, स्वैच्छिक या फिर गैर संवैधानिक। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीस आपके सामने आंसर जाएगा संवैधानिक, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आपका कंफ्यूजन होगा कि यहाँ पे तो आपने तीन बटे चार पढ़ा है, बट यहाँ पे पूछ रहा है कि विद्यालय प्रबंधन समिति की कार्य समिति की बैठकों के लिए गणपूर्ति उसके कुल सदस्यों की, कुल सदस्यों का यहाँ पे होगा तीन बटे चार और सॉरी हमने आपको क्या बताया एक बटे तीन। ठीक है, तीन बटे चार कब होगा वो भी देखिए।